आज बात जॉन डीवी और उनके शिक्षा दर्शन की। हम सब जानते हैं कि learning by doing John Dewey का बहुत फेमस सिद्धांत है और ये सिद्धांत शिक्षा के क्षेत्र में बहुत उपयोगी है, लेकिन इनके दर्शन की और भी क्या-क्या विशेषताएं हैं इसको हम संक्षिप्त में आज समझने का प्रयास करते हैं। तो जॉन डीवी, जिनका जन्म अठारह सौ उनसठ में होता है और मृत्यु उन्नीस सौ बावन में होती है, लगभग नब्बे साल के जीवन काल में इन्होंने बहुत सारा कार्य किया एजुकेशन से के फील्ड में। ये कौन है? तो अमेरिकन प्रैग्मेटिक प्रैग्मेटिक फिलोसफर है। प्रैग्मेटिज्म क्या है? तो इसे व्यवहारवाद कहते हैं, उपयोगितावाद कहते हैं। वही चीज़ सही है जो हमारे लिए उपयोगी हो, व्यवहारिक हो। अगर व्यवहारिक नहीं है तो वो त्याज्य है। तो अमेरिकन फिलॉसफी क्या है? उपभोक्तावादी है, प्रैग्मेटिक है, आइडियलिस्टिक नहीं है। हम भारत वाले आइडियलिस्टिक हैं, यानी हम आदर्श के पीछे चलने का दावा करते हैं, लेकिन ये लोग पूरी पूरी व्यवहारिकता को थामे रहते हैं, यानी जो हमारे लिए उपयोगी है, व्यवहारिक है, वही सत्य है, हम उसी को पाने का प्रयास करेंगे, बाकी किसी चीज़ के लिए नहीं सोचेंगे। इन्होंने शिकागो में प्रोग्रेसिव स्कूल की स्थापना की और बहुत सारा शिक्षा के क्षेत्र में कार्य किया। इनकी लगभग पचास से ज़्यादा रचनाएं हैं, राइटिंग्स हैं, बुक्स हैं। इनमें कुछ महत्वपूर्ण किताब अगर हम उनका नाम देखें तो उससे भी अंदाज़ा लगेगा कि ये शिक्षा के क्षेत्र में क्या सोचते थे। अठारह सौ निन्यानवे में इनकी एक बुक आती है the school and the society, विद्यालय और समाज में क्या संबंध हो, इस पे इन्होंने फोकस किया। उन्नीस सौ दो में एक book I the child and the curriculum, बच्चा और उसका पाठ्यचर्या कैसी हो। तो पाठ्यचर्या के लिए बाल केंद्रित करिकुलम की बात करेंगे, और बाल केंद्रित मतलब बाल रुचि, यानी चाइल्ड इंटरेस्ट पे डिपेंड होना चाहिए सिलेबस को, करिकुलम को। बच्चे की रुचि किस में होती है? और सबसे ज़्यादा बातचीत करने में होती है। चैटर बॉक्स होता है ना बालक, और बातचीत करने को प्रमोट करेंगे तो भविष्य में समाज में एडजस्टमेंट की संभावना ज़्यादा अच्छी बनेगी। दूसरा, उसमें डिस्कवरी, इन्वेस्टमेंट, अन्वेषण की खूब ललक होती है, वह खोजबीन करना चाहता है। तो एक अच्छे टीचर की विशेषता क्या है कि वो बच्चे के अन्वेषण यानी खोजबीन करने को प्रमोट करे। और तीसरी जो उसकी रुचि है वो रचनात्मकता है। हम बालक को देखते हैं मिट्टी के घरौंदे बनाता है और मिटाता है और फिगर भी हमेशा बनाते रहता है, तो ये उसके अंदर की रचनात्मकता का सूचक है। अगली उसकी रुचि क्या होती है तो कलात्मक अभिव्यक्ति। वो जो कुछ भी बनाता है वह एक कला के रूप में ही प्रदर्शित करता है, क्योंकि छोटे बल बच्चे के पास शब्द भंडार नहीं होता है और शाब्दिक अभिव्यक्ति संभव नहीं होती है, इसलिए वह अपने अंतर्मन की अभिव्यक्ति के लिए कला को माध्यम के रूप में अपनाता है। तो इन चारों चीज़ों को अगर समझें तो वह बाल केंद्रित पाठ्यचर्या होगी। इसके अलावा पाठ्यचर्या की विशेषता क्या है, तो उपयोगिता, जो कि प्रैग्मेटिक फिलोसफर हैं ये, तो उपयोगिता ही शर्त होगी, जो हमारे लिए उपयोगी है वही स्वीकार्य है, बाकी सब त्याज्य है। दूसरा, अनुभवजन्य यानी प्रैक्टिकल होना चाहिए। हम जो कुछ भी अनुभव करें, एक्सपीरियंस में आए, वही करिकुलम में होना चाहिए। और तीसरा, क्रियाशीलता, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए। और चौथा, इंटीग्रेशन, एकीकरण, यानी सभी विषय को मिलके ज्ञान का सृजन करना चाहिए। ज्ञान विषयों में नहीं बटा होना चाहिए, बल्कि सभी विषय ज्ञान के संग इंटीग्रेटेड होने चाहिए। अगला है, 1910 में इन्होंने एक बुक दिया, how we think. 1913 में interest and efforts in education. 1915 में स्कूल ऑफ टुमारो, भविष्य का विद्यालय कैसा हो। 1916 में डेमोक्रेसी एंड एजुकेशन, जाहिर सी बात है इनका मुख्य फोकस एक डेमोक्रेटिक सिटीजन पैदा करना है, डेमोक्रेटिक वैल्यू वाला सिटीजन पैदा करना है। 1940 में इन्होंने एक बुक दिया एजुकेशन ऑफ टुडे, आज की शिक्षा कैसी है। इसके अलावा एक्सपीरियंस एंड एजुकेशन, अनुभव और शिक्षा, द क्वेस्ट फॉर सर्टेनिटी, और एक और बुक है माई पेडागोजी क्रीड। एजुकेशन क्या है, तो इसके बारे में उन्होंने कहा रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एक्सपीरियंस, अनुभवों का निर्माण और पुनर्निर्माण ही शिक्षा, एजुकेशन है, शिक्षा है। अनुभव में हमेशा परिवर्तन और संशोधन होते रहते हैं, तो अनुभव का परिवर्तन एवं संशोधन ही शिक्षा है। एजुकेशन को हम लोग कहते हैं प्रिपरेशन फॉर लाइफ, जीवन की तैयारी के लिए शिक्षा। लेकिन इन्होंने क्या कहा, एजुकेशन is life itself, शिक्षा स्वयं में जीवन है। बाल केंद्रित शिक्षा क्या होगी, कैसे होगी, यानी टीचिंग मेथोडोलॉजी क्या होगी, तो यहाँ साफ-साफ एक सिद्धांत आता है लर्निंग बाय डूइंग, जो जॉन डीवी का बहुत फेमस सिद्धांत है और आज अपनाया भी जा रहा है। इसमें इन्होंने कहा कि पहले काम करेंगे तभी ज्ञान होगा, काम करेंगे तभी ज्ञान होगा, काम को प्राथमिकता यानी प्रैक्टिकल को ज़्यादा वेटेज देना। अब कैसे ये शिक्षा दी जाएगी, एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे हम प्लांट के बारे में कैसे शिक्षा देते हैं, प्लांट के सारे पार्ट को बताते हैं कि इसमें स्टेप होता है, स्टीम होता है, लीफ होता है, रूट होता है, फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है, क्या-क्या बताते हैं। लेकिन जॉन डीवी का जो लर्निंग बाय डूइंग सिद्धांत है वो क्या कहता है कि आप बच्चे को प्लांटेशन करने दीजिए, वो बीज डाले, पौधा को होते हुए देखे, और जब वो पौधे का अध्ययन करेगा तो वो क्या कहलाएगा, बायोलॉजी, जो एक सब्जेक्ट के रूप में हम लोग पढ़ते पढ़ाते हैं। जो कुछ भी वो देखेगा, ऑब्जर्व करेगा, उसको कहीं ना कहीं कलात्मक अभिव्यक्ति देगा, तो ये आर्ट है। और उसमें क्या लिखेगा, 5 सेंटीमीटर बढ़ा या 5 फीट बढ़ा, तो ये क्या है, ये मैथमेटिक्स का लैंग्वेज है, मैथमेटिक्स में लिख रहा है। फिर लिखने के लिए कोई ना कोई लैंग्वेज चाहिए, इंग्लिश हिंदी कुछ भी हो, तो जो कुछ भी लिख रहा है वो लैंग्वेज है, यानी बायोलॉजी, आर्ट, मैथ, लैंग्वेज, ये सब अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, बट सब मिल के ही इंटीग्रेटेड होकर नॉलेज का विकास कर रहे हैं, नॉलेज के बारे में बता रहे हैं। नॉलेज जो भी हो रहा है ये सबके इंटीग्रेशन से ही हो रहा है। इनके लर्निंग बाय डूइंग सिद्धांत के आधार पे ही आगे चल के प्रोजेक्ट मेथड आया। इनके एक शिष्य थे विलियम हर्ट और विलियम हर्ट किलपैट्रिक इनका पूरा नाम है। इन्होंने ही प्रोजेक्ट मेथड को डेवलप किया। और आज की जो एक्टिविटी स्कूल है, जो प्री प्राइमरी स्कूल होती है, जहां एक्टिविटी के माध्यम से ही बच्चों को शिक्षा दी जाती है, उसमें प्रोजेक्ट मेथड ही इम्प्लीमेंट किया जाता है। मैंने बाल केंद्रित शिक्षा के बारे में बता ही दिया पहले ही, जो पेडागोजी करिकुलम के बारे में, कि बाल रुचि के आधार पे जो शिक्षा दी जाए वही बाल केंद्रित शिक्षा होती है। अब आइए जानते हैं एम्स ऑफ एजुकेशन क्या है। एम्स ऑफ एजुकेशन पूछते जाइए, जवाब मिलते जाएगा। आईएएस पैदा करना, साइंटिस्ट पैदा करना, डॉक्टर बनाना, कुछ नहीं। जॉन डीवी ने कहा शिक्षा का कोई उद्देश्य नहीं हो सकता। थोड़ा सा सुधार के बोलना चाहिए हमको। शिक्षा का कोई पूर्व निर्धारित उद्देश्य नहीं हो सकता। उद्देश्य तो स्टूडेंट का हो सकता है, टीचर का हो सकता है या गार्जियन का हो सकता है, लेकिन शिक्षा का उद्देश्य नहीं हो सकता। लेकिन सही बात यह है कि शिक्षा का भी उद्देश्य होता है। जॉन डीवी सिर्फ ये कह रहे हैं कि शिक्षा का कोई पूर्व निर्धारित उद्देश्य नहीं होता, प्री डिटरमाइंड एम नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उनके मुताबिक कोई मूल्य शाश्वत नहीं होता। No value is eternal. Value जो भी हैं वो परिवर्तनशील हैं। अब परिवर्तनशील वैल्यूज होंगे तो शिक्षा का उद्देश्य निर्धारित कैसे हो सकता है? शिक्षा का उद्देश्य भी परिवर्तनशील होगा। हर एज के अकॉर्डिंग शिक्षा का उद्देश्य बदलते जाएगा। छोटे बच्चे के लिए शिक्षा का उद्देश्य क्या हो सकता है, नाइन्थ क्लास में पढ़ने वाले बच्चे के लिए शिक्षा का उद्देश्य क्या हो सकता है, आफ्टर ग्रेजुएशन उस बच्चे का क्या उद्देश्य हो सकता है। इसे शिक्षा का उद्देश्य हम कहते हैं तो सही नहीं होता, हम उस बच्चे का उद्देश्य कहें तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। <coughs> इन्होंने एक और बात कही, development is moral and ideal, मतलब कोई मूल्य शाश्वत नहीं, कोई उद्देश्य पूर्व निर्धारित नहीं। अगर कुछ सही है तो वह केवल और केवल डेवलपमेंट है, यही नैतिक है, यही आदर्श है। इसके बाद अब कुछ सामान्य उद्देश्य भी जान लीजिए। पहला, सृजन करना। क्या? तो मूल्यों का और आदर्शों का। कुछ मूल्य और आदर्श हमारे होते हैं और जीवन में जैसे जैसे हमारा अनुभव बढ़ते जाता है वैसे वैसे नए मूल्य और नए आदर्श भी आते जाते हैं। सामाजिक कार्य कुशलता, सोशल स्किल, यूं कहें समाजीकरण। पूरा शिक्षा किस लिए? तो समाज से सामंजन स्थापित करने के लिए। ये सबसे बड़ा योगदान है जॉन डीवी का, जो उन्होंने समाजीकरण पे इतना फोकस किया।
और अगला उद्देश्य क्या है? अनुभवों का पुनर्निर्माण। हमारे जो एक्सपीरियंसेस हैं उनका रिकंस्ट्रक्शन होता है। बार बार जैसे जैसे चुनौतियां आती हैं उसके मुताबिक हमारे अनुभव भी परिमार्जित होते जाते हैं। अगला उद्देश्य है लौकिक आनंद, पारलौकिक की बात नहीं। जैसे भारत में होता है कि मरने के बाद स्वर्ग में सारा आनंद मिलेगा, यहाँ सिर्फ इह लौकिक यानी इसी दुनिया में आनंद के लिए शिक्षा की बात की जा रही है। क्योंकि प्रैग्मेटिज्म है अमेरिका की फिलॉसफी, जो इस दुनिया में ही व्यवहारिक रूप से जो उपयोगी है उसी को सत्य मानती है। और अगला उद्देश्य है जनतांत्रिक आदर्श, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व जैसे जो जनतांत्रिक आदर्श हैं, इन्हीं आदर्शों को इनकलकेट करना शिक्षा का उद्देश्य हो सकता है। स्कूल क्या है जॉन डीवी की सेंस में? स्कूल वैसे सामान्यतः हम क्या कहते हैं, वैसा जगह जहां विषयों का क्रमबद्ध एवं विशिष्ट ज्ञान कराया जाता है, आदर्शों एवं आदतों का निर्माण होता है, उसे हम स्कूल या विद्यालय कहते हैं। जॉन डीवी ने कहा school is miniature of society, समाज का लघु रूप है, सोशल लेबोरेटरी है, सामाजिक प्रयोगशाला है। और सिर्फ कहा ही नहीं बल्कि अठारह सौ छियानवे में शिकागो में लेबोरेटरी स्कूल की स्थापना की और उस लेबोरेटरी स्कूल में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और एक्सरसाइज के संग संग बढ़ईगिरी का काम, लुहार का काम, खाना बनाने का काम, यानी वह हर काम कराया जाता था, हर तरह का एक्सपीरियंस क्रिएट किया जाता था जिसका समाज में आवश्यकता हो, उपयोगिता हो। टीचर क्या हो तो टीचर को कहा समाज का सेवक होता है, पथ प्रदर्शक होता है, इसलिए उसे ज्ञानी होना चाहिए, कार्यकुशल होना चाहिए। और जैसा भारत में कहते हैं गुरु गोविंद, उसी तरह उन्होंने भी कहा कि ईश्वर का प्रतिनिधि होता है टीचर। डिसिप्लिन के बारे में क्या कहा, सोशल डिसिप्लिन की बात की, यानी कि सोसाइटी में जब अच्छे परिवेश मिलते हैं तब बच्चा अनुशासित होता है और परिवेश सही नहीं होते तो बच्चा अनुशासनहीनता का शिकार होता है। इसलिए सही परिवेश यानी समाज का सही आधार होना चाहिए। और ये कब आएगा, जब उसे विद्यालय में अधिक से अधिक हम कार्य सौंपेंगे। पूरी शिक्षा का बस एक ही उद्देश्य है, दायित्वों का निर्वहन। और दायित्व बोध तभी होगा जब हम बच्चे को विद्यालय में ही अधिक से अधिक कार्य करने को कहेंगे, उसे अवसर देंगे। तो मैं समझता हूँ कि आज जॉन डीवी के शिक्षा दर्शन के संबंध में एक सामान्य समझ बनाने में सहायता मिली होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।